नमस्कार दोस्तों, Gargi Classes पर आपका स्वागत है। हम बात कर रहे थे Rajasthan History में, Rajasthan History में भी एंशिएंट हिस्ट्री की हम बात कर रहे थे। पैलियोलिथिक पीरियड की बात प्रीवियस वीडियो में हो चुकी है। अभी इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Mesolithic Period की। ठीक है, वीडियो को स्टार्ट करने से पहले एक छोटे से इन्फॉर्मेशन नोट्स के रिगार्डिंग, अगर आपको करंट अफेयर्स या राजस्थान जीके की जितने भी स्टैटिक पोर्शन है, जैसे कि Rajasthan geography, history, art and culture, political and administrative setup, इन सबसे रिलेटेड नोट्स की अगर रिक्वायरमेंट हो आपको, तो आप टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर सकते हो, जिसका लिंक description box में है। अगर वहाँ से ज्वाइन करने में प्रॉब्लम आए तो आप आसानी से ज्वाइन करने के लिए टेलीग्राम एप्लीकेशन पे सर्च कर सकते हो Gargi Classes RPSC। इसके अलावा इससे भी काम नहीं बने तो गार्गी 33 करके सर्च कर लेना, मिल जाएगा आपको, और ज्वाइन कर लो। वहाँ पर पिन मैसेज है, सिंपल लैंग्वेज में समझाया हुआ है कि आप कैसे अवेल कर सकते हो नोट्स को। ठीक है, तो अगर कोई डाउट हो आपको तो आप कमेंट में भी लिख सकते हो। बाकी वहाँ पे जैसे कई स्टूडेंट्स बोल रहे हैं कि सर आपने ये जो Rajasthan History के वीडियोज़ ऑलरेडी कंप्लीट हैं वो आप फिर से क्यों डाल रहे हो, तो उन लोगों के लिए सवाल का जवाब सिंपल सा एक ही है कि अभी 2 से 3 वीडियोस की ज़रूरत है, और बाकी अगर आपको बनाने ज़रूरी है ये, इतना समझ लो। ठीक है, तो ऐसे में एक वीडियो बन गया, आज एक ये सेकंड है, एक वीडियो और आएगा, और बाकी आपके लेक्चर 4 से लेकर के लेक्चर 54 तक जैसा है वैसा का वैसा ही रहेगा, कोई चेंजेस नहीं आने वाले हैं। ओके, तो फिर भी अगर डाउट हो तो कॉन्टैक्ट नंबर गिवन है टेलीग्राम चैनल पर ही, वहाँ पर आप टेलीग्राम करके पूछ सकते हो, मैं आपको वहीं पे जवाब दे दूंगा। ठीक है, और RAS point of view से देखो तो ये सारे नोट्स रेडी हैं, और इनके प्लेलिस्ट्स भी आप देख सकते हो, पढ़ाया हुआ है अच्छे से डिटेल में, और कंटेंट एग्जैक्टली वही है जो यूट्यूब पे मैंने पढ़ाया है, कोई डिफरेंस नहीं है। क्वेश्चन कई बार पूछ लिया जाता है कि सर ये डिफरेंट है क्या नोट्स, जी बिल्कुल भी नहीं है, 1% भी डिफरेंस आपको नहीं मिलेगा। सेम चीज़ जो यूट्यूब पे है वो कि वो चीज़ आपको PDF में मिलेगी, बस एक आपकी हेल्प हो जाए। ठीक है, और इसके अलावा आप देखोगे कि टेलीग्राम टेलीग्राम चैनल को आप ज्वाइन कर ही लो, वहाँ पर क्या अपडेट्स भी मैं डालता रहता हूँ कुछ ना कुछ, कोई नई चीज़ अगर आती है तो, या कोई PDF जैसे शेयर करनी हो, जैसे अभी एक सीरीज़ हम हमारी चल रही है राजस्थान इकोनॉमी में इकोनॉमिक रिव्यू 2021, 2020 एंड 21, उसमें हम बात कर रहे हैं इकोनॉमी के पॉइंट ऑफ व्यू से, क्योंकि इकोनॉमी में इकोनॉमिक रिव्यू का जितना इंपॉर्टेंस है, जितना शायद स्टैटिक पोर्शन का इतना नहीं आता है। ठीक है, तो वो वो PDF जो है जैसे ही कंप्लीट होती है चैप्टर वाइज तो वो शेयर कर दी जाती है, तो एक PDF ऑलरेडी शेयर्ड है, आप देख सकते हो टेलीग्राम चैनल पे। ओके, तो चलते हैं मेन कंटेंट पे। राजस्थान में जो Mesolithic Period की कौन कौन सी साइट्स हैं, कौन कौन से इंपॉर्टेंट इंसिडेंट्स हैं, इवेंट्स हैं, वो जानते हैं। खैर, कल का एक अपना पोर्शन रह गया था जिसमें मैंने बोला था कि हम पैलियोलिथिक साइट्स की बात कर लेंगे, राजस्थान में कौन कौन सी पैलियोलिथिक साइट्स रही हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हो ये राजस्थान में इंपॉर्टेंट पैलियोलिथिक साइट्स रही हुई हैं, जिसमें डीडवाना, बूढ़ा पुष्कर, जायल और लूनी रिवर के आसपास का रीजन। ठीक है, इसके अलावा ये इंडिया का पूरा मैप है जो आपको नोट्स में ऐसे कैसे मिल जाएगा, जहां पर आप देख सकते हो कि तीन पर्टिकुलर पीरियड्स में हमने डिवाइड किया था पैलियोलिथिक को, लोअर, मिडिल एंड अपर। ठीक है, इन तीनों के एविडेंसेस कहाँ कहाँ पर मिले राजस्थान में और कहाँ कहाँ पर मिले इंडिया में, वो आप पूरा डिटेल में यहाँ पे देख सकते हो। ठीक है, तो ये छोटा सा मैप का थोड़ा पोर्शन पिछले वीडियो का रह गया था, वो हमने शुरू में ले लिया। अब चलते हैं मीजोलिथिक, मीजोलिथिक पीरियड के इंपॉर्टेंट कंटेंट पे। मीजोलिथिक पीरियड की अगर बात करें तो लिथिक का मतलब तो देखो सिंपल सी बात वही स्टोन एज है, और मीजो का मतलब है मिडिल, तो Middle Stone Age In Rajasthan. इसकी बात करें तो ये पीरियड स्प्रेडेड था 10,000 BC to 5000 BC तक। ठीक है, ये आप देखोगे कि Old Stone Age की हमने बात की थी, उसका जो लेटर पार्ट था उसके बाद में ये एज स्टार्ट होती है। ठीक है, इसके अलावा आप देखोगे कि पैलियोलिथिक से जैसे ही मीजोलिथिक पीरियड में ट्रांजिशन हो रहा था तो उसी टाइम पर आप देखोगे क्लाइमेटिक वेरिएशंस भी आ रहे थे प्लेनेट अर्थ पे, और इनके बारे में हम डिटेल में डिस्कस कर चुके हैं वर्ल्ड ज्योग्राफी में जो Geological Time Scale वाला जो पोर्शन है उसमें, कि प्लेस्टोसीन पीरियड कब आता है, होलोसीन पीरियड कब आता है, एपॉक पीरियड, एरा, इनकी रिलेशन क्या है, वो सारी डिटेल हम पहले डिस्कस कर चुके हैं। लिंक मैंने description box में शेयर कर दिया है, तो आप एक बार वो वीडियो ज़रूर देखो वर्ल्ड ज्योग्राफी वाला। ठीक है, तो ऐसे में आपको पता पड़ेगा कि इधर तो पैलियोलिथिक टू मीजोलिथिक ये तो हो गया हिस्टोरिकल एज की हम बात कर रहे हैं, और ज्योग्राफिकल पीरियड की अगर बात करें तो प्लिस्टोसीन पीरियड से हम ट्रांजिशन ले रहे थे होलोसीन पीरियड में। ठीक है, और होलोसीन पीरियड का ही पार्ट आज चल रहा है जिसमें हम जी रहे हैं। इसको ब-, बस फर्क इतना सही है, होलोसीन में भी एक पार्ट है जिसको बोल दिया एंथ्रोपोसीन, क्योंकि हर एक इस प्लेनेट की एक्टिविटी में ह्यूमन बीइंग का रोल बहुत ज़्यादा डोमिनेट करने लग गया। तो ऐसे सिचुएशन में होलोसीन जो था वो देखो मानव का काल तो है, एक ह्यूमन का काल तो है, बट उसमें भी एक ह्यूमन का ज़्यादा एक एक्टिव होना और पूरे प्लेनेट के ऊपर वेरिएशन लेकर के आना, तो वो चीज़ आज क्लाइमेट चेंज जो है रियलिटी हम देखते हैं वो क्या है, एक इन-, इंसानों की जो एक्टिविटीज़ है, इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन हो गया, पॉल्यूशन हो गया, वाटर पॉल्यूशन हो गया, एयर पॉल्यूशन हो गया, ओजोन डिप्लीशन हो गया, ये सारी चीज़ें किसकी देन है, इंडी ह्यूमन, ह्यूमन की खुद की। तो ऐसे में इसको, इस पर्टिकुलर पीरियड को जिसमें अभी हम जी रहे हैं इसको एंथ्रोपोसीन बोल दिया। तो पॉइंट यहाँ पर यह है कि जब प्लिस्टोसीन पीरियड से होलोसीन पीरियड की तरफ जा रहे हैं तो प्लिस्टोसीन पीरियड के टाइम पे देखो आइस एज आती है। ठीक है, कौन कौन सी आइस एज आई थी उसके बारे में भी डिटेल में डिस्कस किया हुआ आप देख सकते हो वहां पे। ठीक है, तो प्लिस्टोसीन पीरियड से हम ट्रांजिशन ले रहे थे होलोसीन पीरियड की तरफ, जिस टाइम पे इंसान की अगर एज की बात करें, हिस्ट्री की बात करें, तो उसी टाइम पे पैलियोलिथिक एज से हम ट्रांस हम चेंज हो रहे थे मीजोलिथिक में। तो पैलियोलिथिक और मीजोलिथिक ये तो देखो नाम दे दिए गए कि हम किस टाइप किस टाइप के टूल्स यूज़ किया करते थे, साइज़ क्या थी टूल्स की। और प्लिस्टोसीन और पीरियड और होलोसीन पीरियड ये ज्योग्राफिकल एजेस हैं, ठीक है। तो ऐसे में आप कंफ्यूज ना हो, दोनों सेम, दोनों का टाइम एक ही था, बस नाम अलग अलग है, पर्सपेक्टिव अलग अलग है। तो ऐसे में प्लिस्टोसीन में जो बर्फ़ जमी थी वो धीरे धीरे होलोसीन की तरफ जैसे हम ट्रांजिशन में गए तो देखो वहाँ पे जो हार्श क्लाइमेट थी वो अब धीरे धीरे कंड्यूसिव फेवरेबल क्लाइमेट्स में, क्लाइमेटिक सिचुएशन में चेंज होने लग गई थी, जिसका मतलब हो गया कि अब क्लाइमेट में थोड़ा सा टेम्परेचर राइज होने लग गया, वार्मर होने लग गई टेम्परेचर में, और उसके अलावा ह्यूमिडिटी भी बढ़ने लग गई। तो ये दो चीज़ें बड़ी इंपॉर्टेंट थी। अब देखो टेम्परेचर राइज हो रहा है, ह्यूमिडिटी है, तो इसका मतलब क्या हो गया, रेनफॉल भी होना शुरू हो गया था। इससे क्या हो गया, अब रेनफॉल है, ह्यूमिड क्लाइमेट है, वार्मर क्लाइमेट है, तो ऐसे में आप क्या करोगे जी, खेती करना शुरू करोगे कि नहीं। तो शुरुआत हो जाती है खेती की, जो कि हमने प्रीवियसली देखा, थोड़ा बहुत आइडिया तो हो गया था, बट खेती का यहाँ पर एक एक्सपेंशन होना शुरू हो जाता है और फ्लोरा एंड फोना दोनों बढ़ने शुरू हो जाते हैं। आज अगर आपसे कोई क्वेश्चन पूछे कि वर्ल्ड में हाईएस्ट बायोडाइवर्सिटी कहाँ पर मिलती है, तो आपका जवाब क्या होगा, इक्वेटर के आसपास में। वजह कि वहाँ पर क्लाइमेट वार्मर है और साथ में ह्यूमिडिटी भी वहाँ पर अच्छी खासी है, रेनफॉल भी अच्छा खासा है। तो ऐसे में वहाँ पर आपको बहुत सारी जीव जंतु, चाहे प्लांट्स की वैरायटी की बात करो जिसको हम बोलते हैं फ्लोरा, और फौना की वैरायटी की बात करो वो भी आपको बहुत ज़्यादा मिलेगी। तो ऐसे में जैसे जैसे आप इक्वेटर से पोलर रीजन की तरफ जाओगे वैसे वैसे वैरायटी डाइवर्सिटी रिड्यूस हो जाती है, क्योंकि पोलर रीजन में टेम्परेचर क्या है, मोर और लेस स्टेबल, और वो भी क्या है, कम टेम्परेचर, तो बर्फ जमी रहती है। तो ऐसे में वहाँ पर बायोडाइवर्सिटी ज़्यादा नहीं बन पाती। जबकि यहाँ पर क्या है, आपको बता ही दिया situation, warmer, humid and rainfall availability. तो ऐसी परिस्थितियां अब कहाँ हुई, प्लिस्टोसिन पीरियड से ट्रांजिशन जब हो रहा था होलोसिन में, और जो इसी टाइम पर हम पैलियोलिथिक एज से शिफ्ट कर रहे थे किसमें, Mesolithic Period की तरफ। तो आप देखोगे रिसोर्सेज की अवेलेबिलिटी होने लग गई, आप देखोगे फ्लोरा एंड फोना इसका भी एक्सपेंशन होना शुरू हो गया था, ठीक है। अब इसका और क्या फायदा मिलता है वो अब चलते हैं आगे। सबसे इंपॉर्टेंट और पहला डेवलपमेंट अगर हम देखें तो वो है टूल्स से रिलेटेड। मीजोलिथिक एज में कैसे टूल्स यूज होते थे, तो देखो पैलियोलिथिक एज में जो टूल्स थे उनके कंपैरिजन में अभी जो मीजोलिथिक टूल्स थे वो कुछ अच्छी क्वालिटी के थे, बेटर थे, और साथ में फिनिशिंग भी बहुत बढ़िया थी और शाइनी भी थे और छोटे हुआ करते थे, तो उनको बोल दिया गया माइक्रोलिथ्स। तो मीजोलिथिक एज के टूल्स को क्या बोलते थे, क्योंकि स्टोन से बने हुए थे और छोटे थे तो माइक्रोलिथ्स बोल दिया, ठीक है। और आपको वहाँ पर जो वेरिएशन देखने को मिलेंगे वो कुछ ऐसा है कि अब आपको ज्योमेट्रिकल शेप्स में ज़्यादा आपको टूल्स दिखेंगे, जैसे कि ब्लेड भी अगर बनी हुई है तो ब्लेड के भी अलग-अलग वेरिएशन आपको दिखेंगे, ठीक है, जिसमें कई कई बार आपको एक बड़ा सा छुरा दिखेगा, या फिर उसमें भी आप देखोगे तो उसमें भी थिकनेस में या फिर जो विड्थ है उसमें वेरिएशन देखने को मिलेगा। और वो भी बनी किसकी थी, बेक्ड क्ले, मतलब जो ये होती है ना क्ले, जिसको हम बोलते हैं एक तरह की चिकनी मिट्टी, उसको जला जला करके गर्म करके फिर उसके बाद में तैयार करना, ठीक है। सिमिलरली पॉइंट्स का बनना, इस तरीके से पॉइंट्स का यूज़ करना। अब इसको अगर आप किसी लकड़ी के आगे सेट कर दो तो ये एरो बना कि नहीं, इस तरीके से इनका यूज़ होता था। ट्रायंगल, ये भी आप देख सकते हो, ऑब्लिकली ट्रंकेटेड ब्लेड्स, इस तरीके से बहुत सारे वेरिएशन देखने को, इस तरीके से ऑब्लिकली ट्रंकेटेड ब्लेड्स, ठीक है, ये ये वेरिएशन आने शुरू हो गए थे, मतलब और ज़्यादा अच्छी क्वालिटी के टूल्स अब यूज़ करना शुरू कर दिए थे ह्यूमन ने। अगर हम कुछ मीजोलिथिक मीजोलिथ्स की बात करें जिनका यूज़ अगर देखें तो देखो स्पीयर हेड, दैट मीन्स भाले के आगे का हिस्सा, एरो हेड मतलब जो तीर होता है उसके आगे की टिप, ऐसे ही नाइव्स, छुर्रे, चक्कू ये बनाना, सिकल्स, जैसे एक तरीके से आप जानते हो ना सिकल का मतलब होता है ये का, काटने की जो दांतली टाइप होती है चीज़, वो हो गई, हारपून्स, डैगर, ये सारे इस तरीके से हैं कि कुछ ना कुछ इनका यूज़ या तो होता था एग्रीकल्चर में, या फिर हंटिंग के लिए, या फिर गैदरिंग के लिए, ठीक है। इसके अलावा अब लोगों के पास में जो उस टाइम पर जैसे ह्यूमन था, अब एडवांसमेंट की तरफ तो बढ़ ही रहा था, तो ऐसे में अब उनके पास में ऑप्शंस और क्रिएट हो जाते हैं सेटल होने के, क्योंकि अब एग्रीकल्चरल एक्टिविटीज़ हैं और ज़्यादा रिसोर्सेज उनके पास में आसपास में अवेल होने लग गए। तो अब क्या है, पास टाइम बहुत ज़्यादा, अब मतलब फ्री टाइम था, अब पास कैसे करें उस टाइम को, तो उन्होंने अब यहीं से ओरिजिन हो जाता है आर्ट्स का। जैसे हमने प्रीवियसली देखा उस टाइम पे भी हो गया था ले, लेटर पेलियोलिथिक केस के टाइम पे, पर इस टाइम पर और अच्छे से होनी शुरू हो जाती है, जिसमें आप देखोगे हंटिंग की सीन्स दिखाए गए हैं जिसमें बो, एरो इनका यूज़ किया गया है मेसोलिथिक मैन के द्वारा। तो पॉइंट क्या है कि अब धीरे धीरे आज की जो हम ज़िंदगी है उसकी तरफ बढ़ रहे हैं। फिर बात करते हैं सोसाइटीज़ की। सोसाइटीज़ में देखो दो इंपॉर्टेंट चीज़ है, एक तो एनिमल रियरिंग और एक हो जाती है फार्मिंग। ये दो चीज़ें होनी शुरू हो गई और उसके पीछे वजह क्या थी, क्लाइमेट में वेरिएशन, जो कि हमने ऑलरेडी बात कर ली। उसी को चीज़ अगर क्वालिफाई करो तो फेवरेबल क्लाइमेटिक चेंज हुई। अब favourable climatic change that means rainfall avail हो गया, रेनफॉल अवेलेबल है, वार्मर एटमॉस्फेयर है, तो ऐसे में क्या हो गया, आप एग्रीकल्चरल एक्टिविटीज़ अच्छे से कर लोगे, तो इसमें क्या हो गया, फूड सिक्योरिटी आ गई। अब फूड सिक्योरिटी अगर एक जगह पर रहने में आ गई तो क्या आप घुमंतू जिंदगी जियोगे? बिल्कुल भी नहीं। अब क्या करना, उन्होंने सेटल होना शुरू कर दिया। ऐसे में सीजनल सेडेंट्री सेटलमेंट देखने को मिला। इसका मतलब हो गया कि जब जब भी फेवरेबल क्लाइमेट मिला तो वहीं पर अपने तंबू तान लिए और वहीं पर अपनी ज़िंदगी स्टार्ट कर दी सीजन के हिसाब से। जहां पर रेनफॉल मिला वहीं पे सेटल हो जाएंगे, ठीक है। तो ये चीज़ अब शुरुआत हो जाती है इसी टाइम पे, मीजोलिथिक एज के टाइम पे। और ऐसे में फिर जब सेटल होना शुरू हो गए तो क्या होगा जी, पॉपुलेशन राइज होगी कि नहीं, फ्री टाइम बचेगा, अपने घर वालों के साथ टाइम स्पेंड ज़्यादा करेंगे, हस्बैंड वाइफ साथ में रहेंगे, तो पॉपुलेशन राइज होने का स्कोप पूरा बनता है। माल्थस थ्योरी है पॉपुलेशन को कंट्रोल करने के लिए, Malthus theory for population something. उसमें आप देखोगे उसमें सीधा यही बताया है कि जब जब ह्यूमन बीइंग एक फ्री रहा है ना तब तक पॉपुल तब तक पॉपुलेशन राइज होने के चांसेस है। वो बात ठीक है कि आज के टाइम पे हमारे पास में जो कॉन्ट्रासेप्शंस के बहुत सारे मेथड्स अवेलेबल हैं, तो पॉपुलेशन इतनी ज़्यादा राइज होने के चांसेस नहीं है। पर फिर भी अगर पुराने टाइम पे देखें तो उस टाइम पे कौन सी टेक्नोलॉजी थी, कौन सी आ, मतलब कॉन्ट्रासेप्शन की मेथड वहाँ पर अवेलेबल थे, कुछ नहीं थे। तो ऐसे में पॉपुलेशन भी राइज हुई थी। ये सारी चीज़ें आप यहाँ पे देख सकते हो। खैर पीछे चलते हैं फिर से, एनिमल रेयरिंग और फार्मिंग। तो अर्लीस्ट एविडेंस की बात करें कि कहाँ पर एनिमल्स का डोमेस्टिकेशन होना शुरू हुआ था, अपने साथ में इंसान ने एनिमल्स को रखना शुरू कर दिया था, तो उसके एग्जाम्पल हैं मध्य प्रदेश का आदमगढ़ और राजस्थान का बागोर। ये दो इंपॉर्टेंट साइट्स है, ध्यान रखेंगे। अच्छा, फिर सवाल ये बनता है कि सबसे पहले इंसान ने किन एनिमल्स को डोमेस्टिकेट किया था, तो उनमें है डॉग, कैटल, शीप, गॉट, ये तो है जानवर। और अगर फर्स्ट क्रॉप की बात करें जिसको सबसे पहले एग्रीकल्चरल प्रैक्टिस में लिया गया था, जिसका कल्टीवेशन हुआ था, वो है वीट एंड बार्ले। तो ये चीज़ें आप ध्यान रखोगे, कोई भी चीज़ मिस नहीं होनी चाहिए, एक एक वर्ड इंपॉर्टेंट है। इसके अलावा नोमेडिज्म को छोड़ करके, घुमंतुवाद को छोड़ करके अब वो सेडेंट्री सेटलमेंट की हाँ अभी सीजन फेवरेबल है, सेटल हो जाओ, यहीं पे खेती करो और आराम से पेट भरो, इस तरीके से सेटलमेंट की तरफ अब बढ़ना शुरू कर दिया था Mesolithic Age के मैन ने। आगे चलते हैं, फिर आगे बात करें तो जो सोसाइटी में जो चेंजेस आए थे वो देखें तो उस पॉइंट ऑफ व्यू से एक इंपॉर्टेंट चीज़ आती है कि पानी की आसपास में देखो लेटर पेलियोलिथिक एज के टाइम पे ह्यूमन ह्यूमन जो था वो पानी वाटर बॉडीज़ के आसपास में सेटल होना तो थोड़ा थोड़ा कहीं ना कहीं वाटर बॉडीज़ के आसपास में अट्रैक्शन होना शुरू हो गया था। पर अब देखो कि जो रिवर्स थी उनके आसपास में कॉलोनाइजेशन होना शुरू हो जाता है फॉर वाटर रिसोर्सेज। पानी की अपनी ज़रूरतें पूरी करने के लिए अब ह्यूमन जो है वो सेटल होना शुरू हो गया रिवर बेड्स पे या फिर रिवर प्लेन्स में। और इंडिया इंडिया में गैंजेस प्लेन्स की अगर बात करें, गंगा प्लेन्स की अगर हम बात करें, तो सबसे पहला सेटलमेंट इसी टाइम पे हुआ था ह्यूमंस का। ठीक है, ये चीज़ आप ध्यान रखोगे। फिर बात आ जाती है कस्टम्स की। अब देखो सेटलमेंट हो गया है, पॉपुलेशन राइज हो रही है और एक जगह पे रहना शुरू हो गया, तो कहीं ना कहीं सोशलाइजेशन ऑफ ह्यूमन, अब ह्यूमन ह्यूमन बीइंग होने लग गया। कहने का मतलब अपने सोशल इंटरेक्शंस में आगे बढ़ने लग गया। तो ऐसे में आप देखोगे कस्टम्स की कस्टम्स की शुरुआत हो जाती है, जिसमें कुछ ट्रेडिशन है वो अभी भी हम कंटिन्यू देखते हैं, जिसमें एक तो सबसे important intentional disposal of dead, जो डेड बॉडीज थी अब उनको हर कहीं ना छोड़ करके सोच समझ करके या तो उनका ब्यूरियल कि हाँ कहीं खड्डा खोदा और उसका सही स्ट्रक्चर बनाया और वहाँ पर फिर उस डेड बॉडी को गाड़ा गया, या फिर क्रेमेशन। तो कहने का मतलब इंटेंशनल डिस्पोजल ऑफ डेड बॉडीज शुरू हो गई थी, ठीक है, जिसमें ब्यूरियल्स मेन थे, क्रिमेशन इतना नहीं था, मैं एग्जांपल दे रहा था उस टाइम पे। ओके, तो मीजोलिथिक ब्यूरियल्स की अगर बात करो तो राजस्थान में तो बागोर, गुजरात में लंगनाज और एमपी में भीमबेटका के आसपास में आपको मीजोलिथिक एज के जो डेड बॉडीज थी ह्यूमन मैन की, वो आपको वहाँ पर आइडिया मिलता है। आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया ने जब रिसर्च की, डिस्कवरी की, तो ये मिला। फिर बात आ जाती है कि भाई सब कुछ सेटलमेंट हो रहा है तो आर्ट्स में भी डेवलपमेंट हुए हैं। जी बिल्कुल, आर्ट, आर्ट में भी आप देखोगे तो मेनली रॉक पेंटिंग्स वहाँ पे मिली, और पेंटिंग्स भी कहाँ कहाँ मिली, एमपी के आदमगढ़ और भीमबेटका में। राजस्थान की बात करो तो प्रतापगढ़ और मिर्ज़ापुर में, ये दो इंपॉर्टेंट साइट्स हैं राजस्थान की, तो राजस्थान वाली तो बिल्कुल मत भूलना। और इन पे सीधे क्वेश्चन आते हैं RAS मेंस में और और एग्जाम्स में, ऑप्शनल में भी आने के चांसेस पूरे रहते हैं, तो ये नाम जरूर ध्यान रखना, ये नोट्स बहुत इंपॉर्टेंट है। इसके अलावा आप देखोगे पेंटिंग जो बनाई गई पेंटिंग्स, उसमें कलर क्या यूज़ होता था, तो mainly red and white pigments use किए गए हैं। रेड कलर के लिए वो मिनरल्स यूज़ करते थे जिनमें आयरन ऑक्साइड कंटेंट हो, ठीक है। सिमिलरली वाइट में आप यूज़ कौन सा करते थे, लाइमस्टोन, चूना पत्थर, ठीक है। इसके अलावा आप देखोगे हंटिंग के सीन्स ज़्यादा हुआ करते थे, या वाइल्ड एनिमल्स को वहाँ पर एक तरीके से बनाई जाती थी पेंटिंग्स उनकी, या फिर जो human social and religious life थी उसके भी इवेंट्स वहाँ पर दिखाए गए हैं, जैसे कि चाइल्ड बर्थ। तो कहने का मतलब सोशलाइजेशन, जैसा मैंने बता दिया, सोशलाइजेशन ऑफ ह्यूमन होना शुरू हो गया, अब ह्यूमन से ही ह्यूमन बीइंग होना शुरू हो गया। अब बात करते हैं मीजोलिथिक साइट्स इन राजस्थान की। अगर बात करें तो ये इंपॉर्टेंट साइट्स हैं, पचपदरा बेसिन, सोजत एरिया और तिलवाड़ा, ये तो है राजस्थान के, ध्यान रखोगे ये तीन नाम बड़े इंपॉर्टेंट है। पचपदरा बेसिन हो गया, सोजत एरिया, तिलवाड़ा, बाकी बागोर वाला वो ऊपर हम रीजन ऑलरेडी देख चुके हैं। यहाँ पर माइक्रोलिथ्स मिले हैं, मतलब मीजोलिथिक एज के टाइम पे जो टूल्स यूज होते थे जिनको माइक्रोलिथ्स बोलते थे, वो टूल्स मिले हैं। और बागोर की बात करो, ये राजस्थान में, सॉरी इंडिया में मिली हुई लार्जेस्ट मीजोलिथिक साइट है। अब आप देख सकते हो बागोर कितनी इंपॉर्टेंट है। तो क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि बागोर जो है वो किससे एसोसिएटेड है, तो मीजोलिथिक एज से एसोसिएटेड है, ठीक है। तो देखो डिस्कशन में आज के इस वीडियो में जो मेन कंटेंट था वो डिस्कस कर चुके हैं हम। नेक्स्ट वीडियो आपको एक वीडियो और मिलेगा रीमेकिंग का, जिसमें हम बात करेंगे नियोलिथिक साइट्स के बारे में। ओके, कोई डाउट हो कमेंट कर सकते हो, कमेंट का जवाब अगर नहीं मिले तो आप टेलीग्राम चैनल पे जो कॉन्टैक्ट नंबर गिवन है उन पे आप टेलीग्राम कर सकते हो, आपको जवाब डेफिनेटली मिल जाएगा, ठीक है। तो बने रहिए Gargi Classes के साथ में, करंट अफेयर्स के भी वीडियोस कंटिन्यू हैं, आपको पता ही है। प्लेलिस्ट सेक्शन को जरूर देख लो, अगर आप नए हो तो प्लेलिस्ट सेक्शन को जरूर देखो कि वहाँ पर क्या-क्या कंटेंट ऑलरेडी अवेलेबल है। Okay, thank you.